हमारा आज का word of the day related है बॉलीवुड actor Randeep Hooda से। तो चलिए अब जानते हैं हमारा आज का word of the day क्या है। Dire. Dire को हम हिंदी में ख़ौफ़नाक कहते हैं। इंग्लिश में हम इस Word को एडजेक्टिव तो वहीं हिंदी में विशेषण की तरह यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब जान लेते हैं इंग्लिश में Dire का मीनिंग क्या है। Having a somber or dismal atmosphere or nature. English meaning के बाद आगे बढ़ते हैं और जानते हैं Dire के कुछ सिनोनिम्स या फिर इसके ही जैसे कुछ और words. Dismal, bleak, miserable, gloomy. Synonyms के बाद हम जानेंगे Dire के कुछ एंटोनिम्स या फिर इसके opposite words. Bright, cheerful, hopeful. और सबसे लास्ट में हम जानेंगे न्यूज़ के इस दिए गए सेंटेंस में हमारे आज के word of the day dire का यूज़ किस तरह से किया गया है। We are dealing with a dire situation, but it's also a testing time for human character, said actor Randeep Hooda. अभिनेता Randeep Hooda ने कहा, हम एक खौफनाक स्थिति से निपट रहे हैं, लेकिन यह मानवीय चरित्र के लिए भी एक परीक्षण का समय है। सो फ्रेंड्स, हमें कमेंट्स में बताना मत भूलिए आप कैसे करेंगे Dire का यूज़ एक सेंटेंस में। और इसी के साथ यूट्यूब पर हमारे HinKhoj Dictionary चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिए।